अपने भी अपने आजपास या घर में अक्सर बच्चों को मोबाईल या कम्प्यूटर पर वीडियो गेम में डूबे देखा होगा आजकल की भाग दोड़ वाली लाइफ में ज्यादा तर माबाब भी अपनी जान छुडाने के लिए अपने बच्चों को वीडियो गेम या फिर मोबाईल में ऑनलाइन गेम खेलने के लिए बीजी रखते हैं ताकि वो सुकून से अपना काम कर सकी लेकिन क्या आपको पता है कि वीडियो गेम्स खेलने का शौक आपके बच्चों की जिंदगी के लिए खतरनाक भी हो सकता है जी हाँ ऑस्टेलिया में हाली में हुई एक स्टेडी के मुताबिक बताया गया है कि वीडियो गेम की लत अती सब्वेदन शील बच्चों के लिए बेहत खतरनाग हो सकती है क्योंकि ये ऐसे बच्चों में दिल की धड़कन अनियमती रूप से बढ़ा देता है जिससे उनकी जान को खतरा हो सकता है जानकारी के मुताबिक इस स्टेडी में टीम ने वीडियो गेम खेलते समय होश खो देने वाले बच्चों के अंदर दिल के रोगों से जुड़ा एक खास पैटन देखा है बताते चलें कि दिल का अनियमित तरीके से धड़कना कुछ बच्चों के लिए खतरनाक साबित हो सकता है यह उनके लिए जान लेवा है बताया जा रहा है कि गेमिंग के दोरान आचानक होश खोने वाले बच्चों के माबाप को उनके दिल की धड़कन की जाच करानी चाहिए क्योंकि ये दिल की गबगीर बीमारी का पहला संकेत हो सकता है टीम ने अंतरास्ट्रिय स्तर पर कई बच्चों की समिक्षा की स्टडी के लिए शोद करताओं की टीम ने अंतरास्ट्रिय स्तर पर कई मामलों की समिक्षा कर ऐसे बच्चों की पहचान की है जो वीडियो गेम खेलते समय अचानक बेहोश हो गए थे इस दोरान 22 मामले ऐसे मिले जिनमें बच्चे मल्टि प्लेयर वार गेमिंग खेल रहे थे मल्टि प्लेयर वार गेमिंग वो होती है जिसमें बच्चे अपने दोस्तों के साथ ओनलाइन वार गेम खेलती है शोद करताओं ने बताया है कि कुछ बच्चों की दिल की धड़कन रुकने से मौत हो गई थी जबकि कई बच्चों की ट्रेटमेंट के बाद भी दिल से जुड़ी बीमारियों का खत्रा बना रहा है आसान भाशा में अगर बताएं तो उत्तेजना पैदा करने वाले गेम के दौरान मा बाप को बच्चों पर नज़र रखनी चाहिए खास कर जब परिवार में दिल से जुड़ी बीमारी की हिस्ट्री रही हो निउस वर्ल्ट के लिए बीरो डेक्स की रिपोर्ट